हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव आपका अपनी क्लास में स्वागत करता हूं। आज हम बाइनोमियल थ्योरम चैप्टर की एक्सरसाइज 8.1 को आगे बढ़ाएंगे। क्वेश्चन नंबर 9 तक मैंने पहले ही डिस्कस कर लिया था पिछली क्लास में। आज हम क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। तो यह है स्टूडेंट्स हमारा question number 10, using binomial theorem indicate which number is larger, 1.1 power 10,000 और 1000। इनमें से कौन सा नंबर बड़ा हमें लगता है कि होगा। मतलब ये कि 1.1 की पावर 10,000 जब हम सॉल्व करेंगे मल्टीप्लाई कर करके 10,000 बार 1.1 को मल्टीप्लाई करके, तो क्या वो 1000 से बड़ा आएगा या छोटा आएगा? चलो देखते हैं। हमने Solution स्टार्ट किया। Solution में हमने लिखा 1.1 power 10,000 is equal to 1 plus 0.1 power 1 2 3 4 10,000। तो ये हो गया a plus b power n। n की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, बस पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। तो 1 प्लस एक्स है स्टूडेंट्स, ये 1 प्लस एक्स की पावर n। तो उसमें मैंने पिछले अपने वीडियो में बताया था, अपनी क्लास में हमने किया था कि 1 प्लस एक्स जब होता है तो 1 प्लस एन एक्स पहली दो टर्म्स होती हैं, तो 1 plus x into n plus 10,000 C two zero point one power two plus and so on. मैंने दो टर्म से लिखी। अब ऑब्वियसली अगर पावर 10,000 है तो टर्म्स कितनी होंगी, 10,001। ऑब्वियसली स्टूडेंट्स अब मैं 10,001 टर्म्स लिखूंगा थोड़े ना, यहां पर मैंने प्लस एंड सो ऑन करके छोड़ दिया क्योंकि इतने में ही क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है। कैसे देखो, तो 1.1 power 10,000 is equal to कितना आ रहा है, 1 प्लस ये कितना बन जाएगा, इसका एक जीरो कम हो जाएगा क्योंकि ये 1 अपॉन टेन है, 1 2 3, 3 जीरोस रह गए, plus 10,000 C two zero point one power two and so on. तो ये जो नंबर है 1000 में 1 और ये इतनी सारी टर्म्स प्लस करने के बाद ये सारा नंबर बना है। तो ऑब्वियसली स्टूडेंट्स ये नंबर जो है ये 1000 से तो बड़ा है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। ये वाली टर्म 1000 से तो बड़ी है क्योंकि 1000 में प्लस करके और इतनी सारी टर्म्स ये पूरा सम बना है, और ये पूरा सम है किसके बराबर, इसके 1.1 पावर 1 2 3 4 10,000 के। तो हमें पता चल गया कौन सा नंबर बड़ा है, हमें क्या लग रहा था कि शायद वन थाउजेंड बड़ा है, लेकिन नहीं, वन पॉइंट वन की पावर टेन थाउजेंड ज्यादा बड़ी है। तो ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो स्टूडेंट्स ये है हमारा एक्सरसाइज 8.1 का eleventh question. Find a plus b power four minus a minus b power four, hence evaluate this expression. यानी ए और बी की जगह रूट थ्री और रूट टू पुट करके हमने वही वाला एक्सप्रेशन लिख दिया। तो हेंस का क्या मतलब होता है? हेंस का ये है मतलब कि पहले हम जो ये सॉल्व करेंगे और रिजल्ट निकालेंगे, उसी रिजल्ट के बेस पे इसको सॉल्व करना है और इसकी वैल्यू निकालनी है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। मैं क्या करता हूं, ए प्लस बी की पावर फोर कैलकुलेट करता हूं पहले, क्या आएगी, four C zero a power four b power zero plus four C one a power three b power one plus four C two a power two b power two plus four C three a power one b power three plus four C four a power zero b power four. तो ये मैंने ठीक लिखा है कि नहीं, एक बार देख लेते हैं। ए की पावर फोर से स्टार्ट हुई और कम होना शुरू हो गई, और बी की पावर जीरो से स्टार्ट हुई और बढ़ना शुरू हो गई। और ये कितनी टर्म्स हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये ठीक है। अब मैं ए माइनस बी की पावर फोर लिखूंगा, लेकिन माइनस बी की पावर, माइनस बी की पावर वन, माइनस बी की पावर टू, इस तरह नहीं लिखूंगा। लिखूंगा मैं ए स्क्वायर बी स्क्वायर ही, लेकिन वो प्लस की टर्म बनेगी कि माइनस की टर्म, वहां पे मैं माइनस वहां पे लगाता जाऊंगा। जैसे पहली टर्म बनेगी four C zero a power four b power zero, क्योंकि मैंने माइनस वन की पावर जीरो यहां पे प्लस के तौर पे लगा दिया। दूसरी टर्म माइनस की बनेगी four C one a power three b power one, मैंने माइनस बी की पावर वन को बी की पावर वन करके माइनस इधर लगा दिया, plus four C two a power two b power two minus four C three a power one b power three and plus four C four a power zero b power four. तो आई थिंक यहां तक तुम्हें समझ में आ गया होगा, कोई खास दिक्कत नहीं हुई होगी, एक्सपेंड ही किया है मैंने दो, दोनों को। अब क्योंकि हमें इसमें से ये माइनस करना है, यानी कि इसमें से ये माइनस करना है, तो मैं क्या करूंगा, वर्टिकली सब्ट्रैक्ट करूंगा।
वर्टिकली सब्ट्रैक्ट करते हैं इसको, यानी यहाँ माइनस लग जाएगा, यहाँ माइनस लगेगा, यहाँ प्लस लगेगा, यहाँ माइनस लगेगा, यहाँ प्लस लगेगा और यहाँ माइनस लगेगा। तो लेफ्ट हैंड साइड क्या बन जाएगी, a plus b power four minus a minus b power four is equal to, देखो अब ये टर्म और ये टर्म बिल्कुल बराबर हैं, बस एक प्लस की एक माइनस की है, तो ये कैंसिल हो गई। फोर सी वन वाली टर्म जो है वो दोनों प्लस की हो गई, ठीक है। तो two into four C one a power three b power one, ये दोनों टर्म प्लस हो गई। अब फोर सी टू वाली टर्म ये प्लस की है और ये माइनस की हो गई, four C two a square b square, four C two a square b square, ये प्लस की है ये माइनस की है, तो ये कैंसिल हो गई आपस में। फोर सी थ्री की टर्म जो है वो four C three a power one b power three, four C three a power one b power three, और दोनों ही प्लस की हो गई, तो plus two into four C three a power one b power three. और ये last term four C four a power zero b power four, four C four a power zero b power four, लेकिन ये प्लस की है ये माइनस की है, तो ये भी कैंसिल हो गई। तो हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। तो इसको थोड़ा और सॉल्व करके देख लें। A plus b power four minus a minus b power four is equal to two common, four C one कितना होता है फोर ए क्यूब बी, और फोर सी थ्री कितना होता है फोर ए बी क्यूब। तो यहां से हम और क्या कॉमन निकाल सकते हैं, हम यहां ए बी कॉमन निकाल सकते हैं, फोर भी कॉमन निकाल सकते हैं। तो a plus b power four minus a minus b power four is equal to eight a b bracket start a square plus b square. देख लो स्टूडेंट्स, यहां से फोर कॉमन आ गया तो एट हो गया, ए इंटू बी कॉमन निकाल दिया तो यहां से बी गया, ए की पावर टू रह गई, यहां से ए बी गया तो बी की पावर टू रह गई, तो इसका रिजल्ट ये आ गया। तो क्वेश्चन में क्या कहा गया था, क्वेश्चन में सिर्फ यहां तक नहीं कहा था, क्वेश्चन में हमें कहा था कि इसी रिजल्ट, ये जो रिजल्ट हमने अभी कैलकुलेट किया है ये वाला, इसकी हेल्प से ये सॉल्व करो। तो कर देते हैं, ए की जगह रूट थ्री और बी की जगह रूट टू पुट कर देते हैं, जैसे कि इस एक्सप्रेशन में तुमको दिखाई दे रहा है। Therefore root three plus root two power four minus Root three minus root two power four is equal to eight into root three root two bracket start root three का square three plus root two का स्क्वायर टू। तो आंसर कितना आ गया? देखो ये फाइव है, फाइव इंटू एट फोर्टी और root three into root two root six, तो ये आंसर आ गया। हमने इसी रिजल्ट को यहाँ यूज किया है इसमें, इसी के लिए क्वेश्चन में कहा गया था हेंस इवेल्युएट दिस। हेंस का मतलब है इसको सॉल्व करके जो रिजल्ट बनेगा उसी रिजल्ट को की हेल्प से हमने इसकी वैल्यू निकालनी है, तो वो हमने कर दिया। हमने इसकी वैल्यू यहाँ पे निकाली और इसी रिजल्ट को यूज करके इसको इवेल्युएट कर लिया। तो ये तो था क्वेश्चन नंबर इलेवन। अब हम चलते हैं, अ, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे, क्योंकि क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बिल्कुल इसी जैसा क्वेश्चन है, वो आई थिंक तुम खुद कर सकते हो। तो हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। तो स्टूडेंट्स ये है हमारा question number thirteen. Show that n nine power n plus one minus eight n minus nine is divisible by sixty four whenever n is a positive integer. अगर n पॉजिटिव इंटीजर रहेगा तो अगर हम n की पॉजिटिव इंटीजर वाली कोई भी वैल्यू यहाँ पुट करके इसको सॉल्व करेंगे तो वो हमेशा सिक्सटी फोर का एक मल्टीपल आएगा, यानी कि उस नंबर को सिक्सटी फोर से डिवाइड किया जा सकेगा। ये प्रूव करने के लिए हमें कहा गया। तो क्वेश्चन को कैसे स्टार्ट करना है, देखो Binomial Theorem को कैसे यूज करना है। यहां पर स्टार्ट करने के लिए हमें हिंट ये मिल रहा है कि सिक्सटी फोर क्या है, एट का स्क्वायर, और नाइन को हम वन प्लस एट के तौर पे लिख सकते हैं। तो मैंने नाइन की पावर एन प्लस वन को ऐसे लिखा, one plus eight power n plus one, यानी वन प्लस एक्स की पावर एन की तरह ये बन गया। तो is equal to one plus eight into n plus one, पहली दो टर्म्स तो स्टूडेंट्स वन प्लस एक्स की पावर एन की होती है one plus n x, plus अगली टर्म क्या होगी n plus one C two eight power two plus n plus one C three eight power three and so on plus n C one n plus one C n plus one eight power n plus one. तो ये है एक्सपेंशन। एक बार जरा ध्यान से देख लो इसको। हमने फॉर्मूला कौन सा लगाया है वो मैं तुम्हें कोशिश करता हूं कि तुम्हें दिखाऊं, पहले इसे अच्छी तरह से देख लो।
तो आई थिंक ये समझ में आ गया होगा। One plus n x plus n C two x power two plus n C three x power three and so on, वो वाला फॉर्मूला मैंने अप्लाई कर दिया यहाँ पर। तो ये ब्रैकेट खोल लेंगे, हमारे पास आ गया nine power n plus one is equal to one plus eight n plus eight, ये पावर, ये ब्रैकेट खोल दिया, प्लस अब देखो एट की पावर टू, फिर एट की पावर थ्री, फिर अगली टर्म में एट की पावर फोर होगा, फिर उससे अगली टर्म में एट की पावर फाइव होगी, और करते करते एट की पावर एन प्लस वन तक जा रही है। तो इसका मतलब थर्ड टर्म से आगे जितनी भी टर्म्स हैं उसमें एट की पावर टू कॉमन है। तो मैंने एट की पावर टू कॉमन लिख ली और ब्रैकेट स्टार्ट किया, n plus one C two plus n plus one C three eight power one, क्योंकि एट की पावर टू तो कॉमन निकाल चुका हूं मैं, plus and so on, last में n plus one C n plus one eight power n minus one. N minus one कैसे आया? इसमें से टू माइनस कर दो स्टूडेंट्स, एट की पावर टू तो कॉमन निकाल दी हमने। अब देखो nine power n plus one is equal to eight n, और वन प्लस एट कितना हो जाएगा, plus nine plus sixty four आ गया ये एट की पावर टू, और साथ में ये expression n plus one C two plus n plus one C three into eight plus and so on n plus one C n plus one eight power n minus one bracket closed. तो ये दो टर्म्स हम इधर ले जाते हैं, nine power n plus one minus eight n minus nine is equal to sixty four bracket start n plus one C two plus n plus one C three into eight power one plus and so on n plus one C n plus one eight power n minus one bracket closed. तो देखो स्टूडेंट्स, तुम्हें ये तो पता ही होगा कि कॉम्बिनेशन के ये जो कॉफिशिएंट्स होते हैं एन सी आर, ये हमेशा ही एक इंटेग्रल वैल्यू देते हैं, इंटीजर होते हैं, और एट भी इंटीजर ही है। तो इसका मतलब ये सारा का सारा ब्रैकेट इंटीजर ही होगा। यानी कि इस टर्म को हम कैसे हासिल कर सकते हैं, 64 के साथ कोई इंटीजर मल्टीप्लाई करके। 64 के साथ अगर कोई इंटीजर मल्टीप्लाई करके, वो भी पॉजिटिव इंटीजर, अगर हम 64 के साथ कोई नेचुरल नंबर मल्टीप्लाई करके ये टर्म हासिल कर लें, कर रहे हैं, तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि ये वाला नंबर जो है वो 64 से डिवाइड हो सकता है। यही प्रूव करना था हमने, तो प्रूव कर दिया। तो ये जब आ गया तो हम रिजल्ट भी लिख देंगे। तो रिजल्ट आया therefore Nine power n plus one minus eight n minus nine is divisible by sixty four. अगर अभी भी थोड़ी सी कंफ्यूजन है तो एक बार फिर देख लो स्टूडेंट्स ये सारा का सारा क्वेश्चन। क्वेश्चन था nine power n plus one minus eight n minus nine, ये डिविजिबल बाय फोर सिद्ध करना है हमने। तो हमने क्या किया, नाइन की पावर एन प्लस वन को लिखा one plus eight power n plus one, फिर उसके ऊपर वन प्लस एक्स, ये वन प्लस एक्स की पावर एन, इसकी एक्सपेंशन अप्लाई कर दी। और फिर हमने देखा कि ये जो आगे वाली टर्म है, थर्ड टर्म ऑनवर्ड्स हमारे पास एट स्क्वायर कॉमन है, वो हमने कॉमन निकाल लिया, उसको सिक्सटी फोर लिख लिया, और ये जो पहली तीन टर्म्स थी ये एट एन प्लस नाइन जो है उस तरफ चली गई। तो हमारे पास आ गया कि ये जो एक्सप्रेशन है नाइन की power n plus one minus eight n minus nine, ये सिक्सटी फोर का मल्टीपल बन गया। तो यही हमने साबित करना था, तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो स्टूडेंट्स अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो स्टूडेंट्स हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है prove that summation r from zero to n three power r n C r is equal to four power n. ये है हमारा फोर्टीन्थ क्वेश्चन। समेशन का क्या मतलब होता है ये तुम टेंथ क्लास में कर चुके हो। आर की वैल्यूज को पुट कर करके ये टर्म्स कैलकुलेट करो और सबको प्लस करते चले जाओ। तो देखते हैं स्टूडेंट्स ये क्या बनता है, क्या फोर की पावर एन बनता है या नहीं। तो summation r zero to n three power r n C r, ये कितना बनेगा, थ्री पावर जीरो और फिर n C zero plus three power one n C one plus three power two n C two and so on plus, क्योंकि एन तक जाना है हमने तो three power n n C n. ये आ गया हमारा समेशन की एक्सपेंशन। अब समेशन की जो एक्सपेंशन है उसको अगर तुम कंपेयर करो कौन से फॉर्मूले से, हम लिखेंगे comparing this with one plus x power n, तो ये कितना होता है, n C zero plus n C one into x plus n C two into x square and so on n C n into x power n. ये हम जानते हैं।
तो इस टर्म को इसके साथ कंपेयर करोगे तो तुम्हें पता चलेगा कि ये सिमिलर ही है, बस x की जगह थ्री आ गया, बस x की जगह थ्री आ गया, बाकी सारा सेम है। तो इसका मतलब क्या हुआ, we get summation r from zero to n three power r N C R is equal to, ये कितना बन गया, ये बन गया वन प्लस थ्री पावर एन, जो कि है फोर पावर एन। तो हो गया प्रूफ। देखो बहुत छोटा सा क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था, हमने बस इस फॉर्मूले को याद रखा और इस फॉर्मूले से कंपेयर किया इसकी एक्सपेंशन को, तो हमारे पास आंसर आ गया। तो आई थिंक स्टूडेंट्स ये समझ में आ गया होगा। तो अब हम ऐसा करते हैं, एक और बड़े ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे बात करते हैं जो Binomial Theorem से ही जुड़ा हुआ है। स्टूडेंट्स, हम एक बार फिर से जरा इस फॉर्मूले को लिखते हैं, N C zero A power N B power zero plus N C one A power N minus one B power one plus N C two A power N minus two B power two plus and so on. अगर मैं बीच में एक टर्म लिखना चाहूं N C R A power N minus R B power R, तो मैं लिख सकता हूं वन टू थ्री फोर करते करते ये आर पहुंच गए हम, और उसके बाद लास्ट में N C N A power zero B power N. तो स्टूडेंट्स अगर ये आर वाली टर्म को देखो तो आर में जीरो पुट करोगे तो ये टर्म बन जाएगी, आर में वन पुट करोगे तो ये टर्म बन जाएगी, आर में टू पुट करोगे तो ये टर्म बन जाएगी, और इसी तरह बढ़ते बढ़ते आर में एन पुट कर दोगे तो ये टर्म बन जाएगी। तो इसलिए इस टर्म को हम क्या कहते हैं, इस टर्म को कहते हैं general term N C R A power N minus R B power R. जैसे तुमने टेंथ क्लास में अरिथमेटिक प्रोग्रेशन एपी का एक चैप्टर किया था, तो उसमें जनरल टर्म जो थी एनथ टर्म, वो क्या लिखते थे तुम, A plus N minus one D लिखते थे ना स्टूडेंट्स। एन को वन पुट करोगे तो फर्स्ट टर्म आ जाएगी, एन को टू पुट करोगे तो सेकंड टर्म आ जाएगी, एन को थ्री पुट करोगे तो थर्ड टर्म आ जाएगी। इस तरह से ये कहलाती थी जनरल टर्म, जनरल टर्म का फॉर्मूला जिसको हम एनथ टर्म कह देते थे। तो यहां पर हम एनथ टर्म नहीं कह सकते, क्यों? क्योंकि एन तो यहां पर क्या है, फिक्स नंबर है। हम एन की बजाय आरथ टर्म या उससे रिलेटेड कोई चीज कह सकते हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि ये तो जैसे एनथ टर्म थी, तो क्या यहां पे आर पुट करने पर ये आरथ टर्म बनती है? देखें ये पहली टर्म है, मैं ऐसा करता हूं, लिखता हूं टी वन, फर्स्ट टर्म क्या है, N C zero A power N B power zero. फिर सेकेंड टर्म टी टू क्या है, N C one A power N minus one B power one. फिर थर्ड टर्म क्या है, N C two A power N minus two B power two and so on. तो एक बात का ध्यान दो कि यहां पे जीरो है तो ये फर्स्ट टर्म है, यहां पे वन है तो यहां सेकंड टर्म है, यहां पे टू है तो ये थर्ड टर्म है। यानी कि पैर में जितना नंबर है सी के, उसमें एक प्लस करके वो वाली टर्म बनती है। तो अगर जनरल टर्म में पैर में आर है तो कौन सी टर्म बनेगी, आर में वन प्लस करके। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जनरल टर्म को हम दोबारा लिखते हैं। हमारी जनरल टर्म कैसे लिखी जाएगी, टी आर प्लस वन करके लिखी जाएगी। आर प्लस फर्स्ट टर्म है N C R A power N minus R B power R. तो ये हमें चाहिए क्यों, इसके बारे में हम बात क्यों कर रहे हैं स्टूडेंट्स? इसके बारे में बात इसलिए कर रहे हैं जिस तरह से कि एपी में हम एनथ टर्म चाहते होते थे कि हम सीधा ही दसवीं टर्म, बीसवीं टर्म, हंड्रेड टर्म कैलकुलेट करना चाहें तो हमारे पास फॉर्मूला तो होना ही चाहिए। ऐसे ही किसी एक्सपेंशन में, किसी एक्सपेंशन में हमें सिर्फ दसवीं टर्म चाहिए, तो क्या हम पावर लगाकर पूरी टर्म्स को एक्सपेंड करेंगे और फिर उसमें से देखेंगे कि दसवीं टर्म कौन सी है? नहीं, ऐसा नहीं करेंगे हम, क्योंकि हमारे पास ये फॉर्मूला है। दसवीं टर्म चाहिए तो टी टेन चाहिए, टी टेन चाहिए तो आर की पावर, आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नाइन हो जाएगी, एक कम हो जाएगी। तो हम यहां पे नाइन लगाएंगे और इसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो हम सीधा ही डायरेक्टली टेंथ टर्म कैलकुलेट कर रहे हैं, ना कि पहले सारी एक्सपेंशन करके और उसमें ढूंढ रहे हैं कि टेंथ टर्म कौन सी है। तो इस तरह से हम सीधा ही जनरल टर्म का फॉर्मूला उपयोग करके कोई भी टर्म ढूंढ सकते हैं बाइनोमियल एक्सपेंशन की। तो ये तो थी बात जनरल टर्म की। अब देखो एक और बात यहां से निकल के आती है कि अगर हमें मिडल टर्म पता करनी हो, एक्सपेंशन में बीच वाली टर्म मिडल टर्म पता करनी हो, तो कैसे टर्म पता की जाएगी? उसके लिए जरा एक चीज देखो। मान लो मेरे पास इंडेक्स है फोर, तो कितनी टर्म्स बनेंगी, five, T one, T two, T three, T four, T five. अब मैंने कहा कि इनमें से मिडल टर्म ढूंढो, तो तुम एक दो तीन, ये तीन पे पहुंचे, लास्ट से भी एक दो तीन पे पहुंचे, तुमने कहा हाँ टी थ्री हमारी मिडल टर्म है, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर तुम्हारे पास अगर फाइव है इंडेक्स। तो छह टर्म्स बनेंगी, T one, T two, T three, T four, T five, T six. अब यहाँ मिडल टर्म कौन सी होगी? एक दो तीन, एक दो तीन, ये तो दो टर्म्स आ गई। क्या किया जाए? ये दोनों ही मिडल टर्म्स हैं। तो देखो यहाँ तक तो बहुत आसान है, फोर है, फाइव है, लेकिन मान लो अठारह है, तो क्या हम ये टी वन टी टू करके टी नाइनटीन तक पहले लिखें और उसके बाद ढूंढें गिनकर? नहीं, मैथमेटिक्स में यही ब्यूटी है स्टूडेंट्स कि हम आगे आने वाली प्रॉब्लम्स का Solution पहले ही फॉर्मूलों के हिसाब से बनाकर रखते हैं। हमें जो जो चाहिए होगा आगे, हो सकता है कि चाहिए हो, उसका पहले ही हम, अ, फॉर्मूला बना लेते हैं। तो मिडिल टर्म का फॉर्मूला बना लेते हैं। एक बात तो तुम देख रहे हो कि अगर इंडेक्स इवन है, यानी power A plus B power N में एन को इंडेक्स कहते हैं, इंडेक्स इवन है तो एक मिडिल टर्म आ रही है, लेकिन अगर इंडेक्स ऑड है तो दो मिडिल टर्म्स आ रही हैं। इस बात को हमेशा याद रखना स्टूडेंट्स। फिर उसके बाद हम एक फॉर्मूला बनाएँगे, तो if n is even then middle term is, एक मिडल टर्म आएगी एन इवन में, थ्री कैसे आएगा फोर से, इसको हाफ करो और प्लस वन कर दो, तो T N by two plus one. अगर एन इवन है तो मिडल टर्म कैसे आएगी, कौन सी होगी, मिडल टर्म होगी N by two plus first term होगी, यानी आर की बजाय जनरल टर्म में यहाँ आर की बजाय एन अपॉन टू पुट करो तो मिडल टर्म आ जाएगी। ये तो था कि अगर हमारे पास एन इवन हो, पहली बात। दूसरी बात, अगर एन ऑड हो, if n is odd then middle terms are, middle term दो हो जाएँगी ना, हमने देखा अभी एन ऑड में, तो थ्री और फोर कैसे आएगा, इसमें वन ऐड करो पहले और हाफ कर दो, तो सिक्स बाय टू थ्री, और फिर उसमें एक जोड़ दो, तो दो टर्म्स कौन सी हो गई, T N plus one by two and T N plus one by two plus one. तो ये फॉर्मूला नोट कर लो स्टूडेंट्स, ये तीन फॉर्मूले बड़े इंपॉर्टेंट तुमको मैंने लिखवाए हैं। एक जनरल टर्म, दूसरा ये मिडल टर्म। ये नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। और कंडीशन भी नोट कर लो कि इंडेक्स जो है वो ऑड होगी और इवन होगी तो किस तरह से मिडल टर्म्स बनेंगी। तो इतना करने के बाद हम अब अपने एक्सरसाइज की तरफ बढ़ सकते हैं। तो हम एक्सरसाइज शुरू करें। चलो एक आधा क्वेश्चन तो कर लें, लेकिन मुझे लगता है कि आज इतना ही बहुत है, हमारे पास इतना टाइम नहीं है, काफी लंबा हो गया लेक्चर पहले ही। तो हम ऐसा करते हैं कि एक्सरसाइज के क्वेश्चंस अगली क्लास में लेंगे स्टूडेंट्स। अभी तुमको मैंने जो कंसेप्ट बता दिया है और 8.1 एक्सरसाइज कंप्लीट करा दी है, वो तुम प्रैक्टिस करो। हम ऐसा करते हैं, अगले क्लास में एक्सरसाइज 8.2 शुरू करेंगे और तब तक प्रैक्टिस करो। वैभव की तरफ से best of luck, thank you.